शादी सुधा पुरुष की पहचान एक, उसके हाथ में सबजी का जोला और बाइक के हैंडल पर लटका टिफिन बॉक्स होता है दो, ओफिस का काम का टानुव से ज़्यादा टमाटर या आलू के भाव का ख्याल ज़्यादा रखता हो समझो वो पुरुष शादी सुधा है तीन, शहर में सेल की खबर सुनकर जिसका बीपी बढ़ जाता है ऐसा पुरुष शादी सुधा होता है चार, जो पुरुष दोस्तों के साथ घूमे से ज़्यादा बजार में सबजी की लारी पर ज्यादा देखाए दे समझो वो पुरुष शादी सुधा है पांच, जिन पुरुष के कंदे जोके हुए और माथे पर बाल कम होता है ऐसा पुरुष शादी सुधा होता है 6. जो पुरुष गलफ्रेंट के साथ घूमते लड़कों के साथ हमेशा दया भाव से देखता है उन पर पूरी समवेदनाएं उमेर देता है ऐसा व्यक्ति शादी सुधा होता है 7. उसे घर से फोन आने पर फोन उठाने से ज़्यादा फोन तातने की जल्दी होती है 8. जिन पुरुष में अविवाहत आदमी वाला जोश और चंचलता नहीं होती ऐसा पुरुष शादी शुदा होता है 9. जो पुरुष शादी से पहले अलग-अलग हेर स्टाइल रखता था लेकिन शादी के बाद उनके बाल का भी ठिकाना नहीं रहता 10. गल्फ्रेंट के साथ गूमते लड़कों को क्रूर और शादी शुदा यूगल को कातर द्रिश्टी से देखता है 11. शादी शुदा आदमी ज़्यादातर शांत्चित होते हैं उनके चेहरे पर कभी-कभी उनका अनुभव सपष्ट रूप से लिखा होता है 12. वो ओफिस इस जजबे से निकलता है मानो कोई क्रांतिकारी जेल की ओर जा रहा हो और ओफिस से घर यू लोटता है मानो उसे शहादत का मौका भी मिल गया हो 13. थोड़ी दिन के अंतर पर मिलने पर आप पाते हैं कि सल्मान खान जैसी सूरत वाले दोस्त की शक्ल शक्ती कपूर जैसी हो गई है तो समझे वह भी अब परिवार वाला है 14. काम करते करते तीन डैस कागे वाली मिस्रिया को गलती से अजी सुनती हो कहकर बुला दे तो समझ जाए कि व्यक्ती शादी शुदा है वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें धन्यवाद